तो दोस्तों जैसे कि आप जानते हैं कि गर्मी आ चुकी है और गर्मी में सबसे ज़्यादा ज़रूरी होता है आपकी स्किन को प्रोटेक्ट करना। जी हाँ, एक सनस्क्रीन से, क्योंकि गर्मियों में बहुत ज़्यादा सूरज से निकलने वाली UVA and UVB rays होती हैं, जिसके कारण आपकी जो स्किन है उस पर रिंकल्स आ सकते हैं एंड उसी के साथ ही आपकी एजिंग जो है वो बहुत ज़्यादा फास्ट हो जाती है अगर आप उसे अच्छी तरह से प्रोटेक्ट ना करें। तो दोस्तों आज की इस वीडियो में एक ऐसी सनस्क्रीन का मैं रिव्यू करने वाला हूं जो कि काफ़ी अमेजिंग ब्रांड एंड बहुत सारे लोग को ये ब्रांड पसंद आता है, जिसका नाम है दोस्तों लैक्मे की ये सनस्क्रीन, जो कि आती है टिंटेड फॉर्म में। तो आज इस सनस्क्रीन के बारे में मैं सभी चीज़ें बताऊंगा कि इसके बेनिफिट्स क्या हैं, इसको किस तरह से अप्लाई करना है, कौन लोग इसको अप्लाई कर सकते हैं, सही तरीका क्या है इसे लगाने का एंड इसका कोई पोटेंशियल साइड इफेक्ट्स है या नहीं। एंड अंत पे मैं आपको ये बताऊंगा कि क्या आपको ये सनस्क्रीन खरीदनी चाहिए या नहीं चाहिए। तो अगर आपने अब तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं करा है तो कर दीजिए, कॉज इसी तरह का Skincare कंटेंट मैं आप लोग के लिए लेके आता रहता हूँ। चलिए शुरू करते हैं आज की इस वीडियो को। तो दोस्तों ये है Lakme Sun Expert SPF 50 जो टिंटेड फॉर्म में आती है और जो 50 ग्राम्स की आपको 300 रुपीज़ की अमेजोन पे मिल जाएगी। और काफ़ी अमेजिंग ये सनस्क्रीन इसलिए है क्योंकि ये काफ़ी रेप्यूटेड ब्रांड की तरफ से आती है और एक टिंटेड सनस्क्रीन है, मतलब इसमें आपको किसी भी तरह की वाइट कास्ट देखने को नहीं मिलेगी। अक्सर लोग की ये प्रॉब्लम होती है कि हमें वाइट कास्ट देखने को मिल रही है और काफ़ी ज़्यादा उनको ये भी प्रॉब्लम होती है कि जब वह सनस्क्रीन अप्लाई करते हैं तो वह सनस्क्रीन जो है अच्छे से अप्लाई नहीं हो पाती, जिसके कारण उनको वाइट कास्ट देखने को मिलती है। लेकिन इस केस में ऐसा कुछ नहीं होने वाला क्योंकि यह है लैक्मे की तरफ से और ये ईजिली ग्लाइड होती है। आगे मैं दिखाऊंगा कि कैसे इसको अप्लाई करना है, लेकिन फिलहाल के लिए पैकेजिंग की बात कर लेते हैं। पैकेजिंग की बात करें तो कुछ इस टाइप की फ्लिप कैप के साथ ये आती है। काफ़ी अमेजिंग पैकेजिंग मुझे इसलिए भी लगती है क्योंकि ईजी टू ट्रैवल होती है और आप इसे कहीं पे भी लेके जा सकते हैं। दोस्तों ये जो सनस्क्रीन है वो एक स्टैंडर्ड पैकेजिंग के साथ आती है, जो लैक्मे की स्टैंडर्ड पैकेजिंग रहती है उसी के साथ आती है। और बस फर्क सिर्फ इतना है कि सामने की तरफ आपको टिंटेड लिखा हुआ दिख जाएगा क्योंकि ये एक टिंटेड सनस्क्रीन है। दोस्तों दोस्तों टेक्सचर की बात कर लेते हैं इस पर्टिकुलर सनस्क्रीन की, तो काफ़ी अमेजिंग टेक्सचर है, बहुत ज़्यादा रनी भी नहीं है एंड बहुत ज़्यादा गाढ़ा भी नहीं है। कुछ इस तरह का टेक्सचर आपको देखने को मिलेगा और इसका टिंट भी बहुत ही ज़्यादा यूनिवर्सल है, मतलब हर एक स्किन टोन को ये सूट कर जाता है, अनटिल एंड अनलेस आप बहुत ज़्यादा डार्क ना हो। ऑलराइट, अगर आप बहुत ज़्यादा डार्क टोन में है तो हो सकता है कि ये टिंट आपको सूट ना करे, लेकिन अदरवाइज सबको ये सूट कर जाता है। मैं अप्लाई करके दिखा देता हूँ किस तरह का आपको लुक देखने को मिलेगा। फिलहाल के लिए टेक्सचर कुछ इस तरह का है। इसमें सबसे अच्छी बात है कि इजी टू ग्लाइड होती है दोस्तों, इसमें किसी भी तरह की आपको मेहनत नहीं करनी पड़ेगी कि आपको अब्जॉर्ब कराने के लिए मेहनत करनी पड़ रही है। जैसे कि आप देख सकते हैं काफ़ी इजीली अब्जॉर्ब हो चुकी है मेरी स्किन पे एंड कहीं से भी आपको व्हाइट कास्ट नजर नहीं आ रहा होगा। दोस्तों इस सनस्क्रीन में आपको हल्की सी फ्रेगनेंस, जो फ्रूटी फ्रेगनेंस होती है वो देखने को मिल जाएगी। तो जो लोग को बिल्कुल भी फ्रेगनेंस पसंद नहीं है अपने प्रोडक्ट्स में, तो हो सकता है उनको ये प्रोडक्ट पसंद ना आए, लेकिन मुझे पर्सनली ऐसा कोई इशू नहीं रहता है, तो मुझे तो काफ़ी पसंद आया। एंड जैसे कि मैंने आपको बताया कि इसका टेंट बहुत ही ज़्यादा यूनिवर्सल है, जैसे कि आप खुद ही देख सकते हैं, लाइव मैंने आपको दिखाया कि किस तरह से ये अप्लाई करना है। आपको बहुत ज़्यादा अमाउंट भी नहीं लेना है एंड बहुत कम अमाउंट भी नहीं लेना है। हमेशा याद रखना है कि आपको 2 फिंगर या 3 फिंगर का रूल याद रखना है, मतलब आपके ये 3 फिंगर की जितनी आपको सनस्क्रीन लेनी है, क्योंकि एक सनस्क्रीन है दोस्तों, कोई मॉइस्चराइजर नहीं है, तो आपको अच्छी अमाउंट में लेना है। बहुत ही कम अमाउंट में लेंगे तो उससे कोई भी फायदा नहीं पहुंचेगा आपको। ऑलराइट जैसे ही आप इस सनस्क्रीन को अप्लाई करेंगे आपको एक मैट लुक देखने को मिलेगा और जिसमें आपको बिल्कुल भी ऑयलीनेस भी नहीं देखने को मिलेगी एंड ऐसा भी नहीं लगेगा कि आपने बहुत ज़्यादा कोई ऐसा चीज़ लगा ली है जो इसने आपकी जो स्किन को बहुत ज़्यादा ड्राई कर दिया। एक हल्का सा मैट लुक आपको आपकी स्किन पे देखने को मिलेगा। और सबसे अच्छी चीज़ ये है दोस्तों कि आप एज अ प्राइमर भी इस प्रोडक्ट को यूज़ कर सकते हैं। मतलब अगर आप मेकअप वगैरह करती हैं तो आप इस प्रोडक्ट को सबसे पहले लगाएंगे, then आप उसके ऊपर मेकअप कर सकते हैं। तो काफ़ी अच्छा प्रोडक्ट है और काफ़ी अच्छा बेस का भी ये काम करेगा दोस्तों। इंग्रेडिएंट्स की बात करूँ तो दोस्तों इसमें आपको कुकुम्बर एक्सट्रैक्ट देखने को मिल जाएगा। अब कुकुम्बर एक्सट्रैक्ट एक बहुत ही अच्छा कूलिंग एजेंट होता है और इसी के साथ ही आपकी स्किन पे हाइड्रेशन रखता है। जैसे कि आप जानते ही हैं एक समर्स आ चुकी हैं, आपकी स्किन पे अक्सर सनबर्न्स हो ही जाते होंगे। तो जब आप बाहर जाते हैं सूरज की किरणों में तो अगर आप ये लगाएंगे तो आपको बिल्कुल भी सनबर्न की समस्या देखने को नहीं मिलेगी। इसी के साथ ही दोस्तों आपको मॉइस्चराइजेशन भी देखने को मिलेगा क्योंकि इसमें दोस्तों कुकुम्बर एक्सट्रैक्ट पड़ा है जो कि मदद करता है आपकी हाइड्रेशन में एंड इसी के साथ ही एक कूलिंग इफेक्ट देता है, आपकी त्वचा को आराम देता है from harmful rays of sun. अगला जो इसका इंग्रेडिएंट है दोस्तों इसमें पड़ा है लेमन ग्रास एक्सट्रैक्ट जो कि काफी अच्छा काम करता है, आपके ऑयल्स के लेवल्स को, आपकी स्किन के ऑयल्स के लेवल को बैलेंस आउट करता है। क्योंकि जैसे कि आप सभी जानते हैं समर्स चल रहे हैं तो समर्स में आपकी जो स्किन के जो ऑयल है, नेचुरल ऑयल जो आपकी स्किन से निकलता है तो वो अननेचुरल लेवल्स में निकलना शुरू हो जाता है, क्योंकि कई बार आपकी जो स्किन है बहुत ज़्यादा ऑयली हो जाती है या फिर बहुत ज़्यादा आप उसको इतना ज़्यादा ड्राई कर देते हैं जिसके कारण आपकी जो स्किन है और ज़्यादा ऑयल प्रोड्यूस करने लगती है। तो लेमन ग्रास एक्सट्रैक्ट आपके उस अनइवन ऑयल के प्रोडक्शन को रोकता है और आपके ऑयल के लेवल्स को सही करता है दोस्तों, जिसके कारण आपको अक्सर एक्ने वगैरह भी देखने को मिलता था दोस्तों। और अगर हम बात करें एक्ने की तो इसमें आपको देखने को मिल जाएगा नायसिनामाइड जो आपकी एक्ने को तो रोकता ही रोकता है, ऑयल के प्रोडक्शन को भी कम करता है एंड सेकेंडली आपको एस पी एफ प्रोटेक्शन भी देता है एंड इसी के साथ ही आपके जितने भी दाग धब्बे होते हैं उस पर भी काफ़ी अच्छा काम करता है दोस्तों। मैंने नायसिनामाइड के ऊपर ऑलरेडी वीडियो बना रखी है, आपको लिंक डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, जाके आप चेकआउट कर सकते हैं। इसी के साथ ही दोस्तों इसमें आपको जो फिल्टर देखने को मिलेगा, जो मेन इंग्रेडिएंट है इस सनस्क्रीन का, जिसके कारण आपकी जो स्किन है वो बचती है, वो है जिंक ऑक्साइड। तो जिंक ऑक्साइड से आपकी जो स्किन है दोस्तों यूवीए रेज से बचती है। इसी के साथ ही दोस्तों इसमें आपको टाइटेनियम डाइऑक्साइड देखने को मिल जाएगा जो काफ़ी अच्छा काम करता है, आपकी स्किन को बचाता है from UVA and UVB raises. तो एक तरह का ये दोस्तों फिजिकल सनस्क्रीन आप कह सकते हैं क्योंकि इसमें आपको zinc oxide and titanium dioxide का कॉम्बिनेशन देखने को मिल रहा है अलॉन्ग विद अ टिंट जो कि बिना किसी व्हाइट कास्ट के साथ आती है। तो काफी अमेजिंग ये प्रोडक्ट बन जाता है। इसी के साथ दोस्तों इसमें आपको एलेंटोइन जैसा इंग्रेडिएंट देखने को मिलेगा जो बहुत ही अच्छा काम करता है आपकी स्किन स्मूथनिंग के लिए एंड दोस्तों काफी अच्छे से ये प्रोडक्ट को ग्लाइड करने में आपकी स्किन पर मदद करता है। तो बेनिफिट्स की बात करूँ तो दोस्तों काफी ज्यादा बेनिफिट्स हैं, जैसे कि एस पी एफ 50 की प्रोटेक्शन मिल रही है विद पी ए ट्रिपल प्लस और लगभग 97% तक आप अपनी स्किन को बचा सकते हैं from UVA and UVB raises. Secondly आपको मैट लुक देखने को मिलेगा। थर्डली इसमें आपको किसी भी तरह की व्हाइट कास्ट की प्रॉब्लम नहीं देखने को मिलेगी। इजी टू कैरी है दोस्तों, कहीं पे भी आप इसे लेके जा सकते हैं और मुझे नहीं लगता कि इसके साथ आपको कोई प्रॉब्लम आने वाली है। और लास्ट बेनिफिट ये है कि जो कि इसके इंग्रीडियंट्स है वो काफी अच्छा काम करते हैं आपके एक्ने स्पॉट्स के ऊपर और उसको अच्छे से कवर भी करते हैं दोस्तों। बात करूँ दोस्तों कॉन्स की तो इसमें आपको फ्रूटी स्मेल देखने को मिलेगी जो कि एक ट्रिगर पॉइंट हो सकता है जो लोग को नहीं पसंद स्मेल्स या फिर फ्रेग्रेंस अपने प्रोडक्ट्स में, तो हो सकता है कि आपको ये प्रोडक्ट ना पसंद आए। सेकेंडली दोस्तों, तो अगर आप थोड़े से डार्कर टोन में तो हो सकता है कि ये प्रोडक्ट आपको सूट ना करे, आपकी जो स्किन है थोड़ी सी एची लगे और मतलब ये जो प्रोडक्ट है उस पर पैची टाइप का लगे, तो ये दो मुझे कॉन्स लगे। और थर्डली दोस्तों, इसका थोड़ा सा प्राइस मुझे थोड़ा सा ज़्यादा लगा, 50 ग्राम्स का 300 रुपीज़ का आपको मिल रहा है, थोड़ा सा ज़्यादा लगा एज़ कम्पेयर टू बाकी सनस्क्रीन। तो ये थोड़े कॉन्स थे दोस्तों। मैंने आपको लगाने का तरीका भी बता दिया कि सुबह और शाम आपको दो बार ये प्रोडक्ट लगाना है, कहीं बाहर जाने से 15 मिनट पहले लगाना है, और हो सके तो आप इसे मॉइस्चराइजर के ऊपर लगाइएगा, क्योंकि मॉइस्चराइजर एक प्रोटेक्टिव लेयर क्रिएट कर देता है और जनरली सनस्क्रीन को कभी भी बिना मॉइस्चराइजर के नहीं लगाना चाहिए, वरना वो आपकी ब्लड स्ट्रीम में अब्जॉर्ब होने लगती है। तो that's why मैं हमेशा रिकमेंड करता हूं कि आप हमेशा मॉइस्चराइजर ज़रूर लगाएं। तो ऑन that note दोस्तों, ये था मेरा review about this particular product जो कि आता है लैक्मे की तरफ से सन एक्सपर्ट, जो टिंटेड फॉर्म में आती है, और आपको मैंने हर एक चीज़ इन डिटेल बता दी। लेकिन फिर भी अगर आपके मन में कोई भी सवाल हो तो आप कमेंट में पूछ सकते हैं, मैं उसका जवाब दे दूंगा। और अगर आपको कोई भी वैल्यू मिली इस वीडियो से, then hit the like button and subscribe, क्योंकि मैं आप लोग के लिए इसी तरह के Skincare वीडियोस लेके आता रहता हूँ। मैं आपको मिलता हूँ अगली वीडियो में, तब तक के लिए good bye, take care and I will see in the next video. Bye.